दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme की तरफ से Narzo series के तीसरे और आखिरी स्मार्टफोन की, Realme Narzo 20 Pro की। Realme Narzo 20 और 20A के बारे में हमने डिटेल में बातचीत करी है। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मैं आपको उन दोनों वीडियोस की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के जरूर से चेक कर सकते हैं। दोनों फोन्स के ऊपर हमने डिटेल्स में बात करी है और मैंने आपको बताया है कि क्या वो फोन आपको लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme Narzo 20 Pro के बारे में। और भाई बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए हैं मेरे पास कि भाई Realme Narzo 20 Pro लिया जाए या Realme 7 लिया जाए, और बहुत बड़ा कंफ्यूजन यहाँ पर क्रिएट हो गया है। और भाई Realme का काम ही आजकल यही हो गया है, ऑप्शन कम दे रहा है, कंफ्यूजन हमको ज्यादा दे रहा है। भाई सेम स्पेसिफिकेशन पर सेम प्राइसिंग पर दो फोन्स लॉन्च कर देता है। अब भाई जनता ऑब्वियसली कंफ्यूज होगी कि भाई Realme Narzo 20 Pro की तरफ जाया जाए या Realme 7 की तरफ जाया जाए। तो आज के वीडियो में मैं कंफ्यूजन आपका क्लियर करने की कोशिश करता हूं कि भाई Realme Narzo 20 Pro के लिए आपको जाना चाहिए या Realme 7 के लिए जाना चाहिए। फटाफट से आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने के पहले लाइक टारगेट सेट करते हैं और लाइक टारगेट अपन रखते हैं 200 लाइक्स का। I hope आप कंप्लीट कर दोगे। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है यश और pro tech village channel में आपका स्वागत है। स्टार्ट करते हैं भाई वीडियो को। और सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि दोनों जो फोन्स हैं उनके 6GB plus 64GB वाले वेरिएंट आपको मिलते हैं 14,999 रुपए में। तो बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। अब यहां पर बात करें दोनों फोन की बिल्ड एंड डिजाइन से, तो बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो सेम बिल्ड क्वालिटी है दोनों फोन की। दोनों फोन प्लास्टिक से बने हुए हैं, प्लास्टिक का बैक मिलता है, प्लास्टिक की फ्रेम आपको मिलती है और साथ ही में यहां पर आपको फ्रंट में ग्लास प्रोटेक्शन मिलता है, लेकिन कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन वहां पर आपको मिलता है, तो स्क्रैचेस वहां पर आ सकते हैं और बैक पर तो स्क्रैचेस आएंगे ही आएंगे। तो भाई बहुत ज्यादा जरूरी हो जाएगा कि आप अपने फोन के साथ में बैक कवर को लगा करके रखें, नहीं तो स्क्रैचेस दोनों फोन में आ सकते हैं। तो बिल्ड क्वालिटी दोनों फोन की एक जैसी है। डिजाइन की अगर बात करते हैं तो हमेशा हर वीडियो में मैं बोलता हूं भाई कि डिजाइन अपना अपना टेस्ट होता है। पर्सनली मेरे को Realme 7 का डिजाइन पसंद आता है, जो टू टोन डिजाइन बनाया गया है वो मेरे को ज्यादा पसंद आता है। यहां पर बात करेंगे Narzo 20 Pro की, तो यहां पर आपको विक्ट्री साइन वाले डिजाइन देखने के लिए मिलते हैं। तो डिजाइन आपको कोई सा भी पसंद आ सकता है, लेकिन जो लेआउट है, जो कैमरा का प्लेसमेंट है, फ्रंट की बात करेंगे, जो पंच होल का प्लेसमेंट है या चिन की बात करें, सारी चीजें आपको एक जैसी मिलती है। डिजाइन में जो डिफरेंस है वो केवल बैक में जो टेक्सचर दिया गया है उसमें आपको डिफरेंस मिलता है। Narzo 20 के पीछे आपको, Narzo 20 Pro के पीछे आपको विक्ट्री शेप वाली डिजाइन मिलती है। यहां पर Realme 7 में आपको टू टोन डिजाइन मिलता है, जो कि पर्सनली मेरे को ज्यादा पसंद आता है। हो सकता है Narzo 20 Pro का डिजाइन आपको ज्यादा पसंद आए, लेकिन बिल्ड एंड डिजाइन की बात करेंगे तो दोनों फोन एक जैसे हैं। इसके बाद आते हैं डिस्प्ले पर। दोनों फोन के साथ में आपको एग्जैक्टली सेम डिस्प्ले दिया गया है।
6.5 इंचेस का डिस्प्ले आपको मिलता है, IPS LCD panel मिलता है, फुल HD plus resolution वाला डिस्प्ले दिया गया है और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है। एग्जैक्टली सेम डिस्प्ले है, 20:9 का आपको एस्पेक्ट रेशो मिलता है, 405 ppi के आसपास आपको पिक्सल डेंसिटी मिलती है। तो डिस्प्ले क्वालिटी से आपको दोनों फोन में कोई भी शिकायत नहीं है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी अच्छा डिस्प्ले दिया गया है और दोनों का डिस्प्ले पंच होल के साथ में आता है और टॉप लेफ्ट में आपको पंच होल देखने के लिए मिलता है। तो एग्जैक्टली सेम डिस्प्ले यहां पर आपको दोनों फोन में देखने को मिलता है। तो आप डिस्प्ले के मामले में आप दोनों में से कोई सा भी फोन ले सकते हो। बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस के मामले में भी Realme की तरफ से कोई डिफरेंस यहां पर नहीं किया गया है। दोनों प्रोसेसर के साथ में, दोनों फोन के साथ में सेम प्रोसेसर आपको देखने के लिए मिलता है। MediaTek Helio G95 processor दिया गया है दोनों फोन्स के अंदर, कोई भी डिफरेंस नहीं है। G95 processor की अगर मैं बात करूं तो भाई 12 नैनोमीटर पर बना हुआ प्रोसेसर है। हीटिंग का इशू आपको थोड़ा सा देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन बात करेंगे परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस आपको टॉप नॉच मिलेगी भाई। प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी तगड़ा प्रोसेसर यहां पर लगाया गया है। 2.05 गीगाहर्ट्ज की पीक क्लॉक स्पीड मिलती है, A76 वाले कोर्स आपको मिलते हैं। और GPU की बात करें तो ARM Mali G76 GPU मिलता है, जो कि आपको अच्छी खासी गेमिंग करा देता है। अगर मैं PUBG की लैंग्वेज में बात करूं तो एक्सट्रीम पर आप गेम खेल सकते हो, तो ये काफी अच्छी बात है। इसी के साथ में बात करेंगे तो LPDDR4X RAM मिलती है दोनों फोन के साथ में और आपको UFS 2.1 वाली स्टोरेज का सपोर्ट मिलता है। तो परफॉर्मेंस भी आपको दोनों फोन से एग्जैक्टली सेम देखने के लिए मिलेगी, कोई भी डिफरेंस आपको परफॉर्मेंस के मामले में भी देखने को नहीं मिलेगा। परफॉर्मेंस के लिए भी अगर आपको फोन लेना है तो आप दोनों में से कोई सा भी फोन ले सकते हो। इसके बाद आते हैं अपन कैमरास के ऊपर। यहां पर आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। सेल्फी कैमरा में यहां पर कोई भी डिफरेंस नहीं दिया गया भाई, दोनों फोन के अंदर सेम सेल्फी कैमरा दिया गया है 16 मेगापिक्सल का, जो कि आता है सोनी IMX 471 sensor के साथ में। दोनों फोन के साथ में सेम सेंसर है, सेम मेगापिक्सल से सेम कैमरा दिया गया है और दोनों कैमरा से आप 1080 पिक्सल्स वाले वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे 30 FPS पर। सेल्फी कैमरा यहां पर सेम दिया गया है। जो डाउनग्रेड है Realme Narzo 20 Pro में, वो प्राइमरी कैमरा रियर कैमरा में दिया गया है, क्योंकि यहां पर Narzo 20 Pro की अगर बात करते हैं तो क्वाड कैमरा सेटअप आपको मिलता है, लेकिन प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है और सेंसर का नाम भी यहां पर Realme की तरफ से बताया नहीं गया है कि यहां पर सोनी का सेंसर मिलता है या नहीं। तो सोनी का तो डेफिनेटली यहां पर आपको नहीं मिलता है, सैमसंग का ही सेंसर यहां पर आपको देखने को मिलेगा और शायद मेरे को लगता है कि GM1 या GM2 sensor यहां पर आपको देखने के लिए मिल सकता है 48 मेगापिक्सल वाला। उसी के साथ में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 megapixel का ब्लैक एंड व्हाइट सेंसर मिलता है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा मिलता है। उसी के अलावा बात करेंगे यहां पर Realme 7 की, तो यहां पर कैमरा क्वालिटी आपको काफी अच्छी मिलती है। जो क्वाड कैमरा सेटअप पीछे की तरफ दिया गया है वहां पर 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलता है सोनी IMX682 sensor के साथ में। तो नाइट क्वालिटी जो है, नाइट की जो इमेज की क्वालिटी है वो काफी आपको अच्छी मिलेगी और यूं भी भाई इमेज क्वालिटी सोनी के सेंसर से काफी तगड़ी आपको देखने को मिलेगी। तो कैमरा के मामले में भाई ये वाला जो Realme 7 है ये ज़्यादा बेटर है। और पानी बहुत तेज स्टार्ट हो गया तो हो सकता है भाई कि आपको यहाँ पर डिस्टर्बेंस देखने को मिले। बाकी के जो तीन कैमरास है वो आपको वैसे ही मिलते हैं जैसे Narzo 20 Pro में देखने के लिए मिलते हैं, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल। तो कैमरा क्वालिटी की बात करेंगे तो Realme 7 के अंदर आपको बेटर कैमरा क्वालिटी देखने के लिए मिलेगी, बेटर सेंसर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। उसी के अलावा आप बात करें बैटरी की तो यहाँ पर Realme 7 में आपको बड़ी बैटरी मिलती है, Narzo 20 Pro में आपको थोड़ी सी छोटी बैटरी दी गई है। Realme 7 में आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, Narzo 20 Pro में आपको 4500 mAh की बैटरी मिलती है। तो यहाँ पर 500 mAh का डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। Narzo 20 Pro के साथ में जो चार्जिंग मिलती है वो आपको 65 वॉट की सुपर डार्ट चार्जिंग मिलती है। 65 वॉट बहुत ज़्यादा हो जाता है भाई चार्जिंग के मामले में। Realme 7 की बात करते हैं तो यहाँ पर 30 वॉट की चार्जिंग आपको मिलती है, वो जो कि खराब नहीं है भाई, 30 वॉट भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज कर देता है, लेकिन 65 वॉट बहुत ज़्यादा तेज यहाँ पर चार्जिंग दे दी गई है। तो Realme की तरफ से काम काफ़ी अच्छा किया गया है, लेकिन यहाँ पर बैटरी का साइज आपको कम मिलता है, 4500 mAh की बैटरी मिलती है, इधर आपको 5000 mAh की बैटरी विद 30 what charging मिलती है। तो बैटरी मॉड्यूल दोनों के अच्छे हैं, लेकिन पर्सनली आप मुझसे पूछेंगे ना तो मैं Realme 7 की बैटरी को ज़्यादा नंबर दूंगा, क्योंकि बड़ी बैटरी है और 30 वॉट की चार्जिंग कोई ज़्यादा खराब चार्जिंग नहीं है, तो मैं Realme 7 को यहाँ पर एडवांटेज दूंगा। उसके अलावा बात करेंगे भाई तो बाकी सारी चीज़ें दोनों फोन में आपको सेम देखने के लिए मिलती है, चाहे वो कनेक्टिविटी की बात कर लें या सेंसर्स की बात कर लें, सिक्योरिटी की बात कर लें। कनेक्टिविटी की बात करेंगे तो दोनों फोन में आपको टाइप सी वाला पोर्ट मिलता है, 3.5 mm जैक आपको दोनों फोन्स के साथ में देखने के लिए मिलता है, तो कनेक्टिविटी में आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी। ब्लूटूथ 5 का सपोर्ट आपको मिल जाता है। सिक्योरिटी की अगर बात करते हैं तो दोनों फोन के अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिलता है। फेस अनलॉक का ऑप्शन आपको दोनों फोन्स के साथ में देखने के लिए मिल जाता है, यहां पर भी आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है। ट्रिपल कार्ड स्लॉट यहां पर आपको मिलता है, मतलब 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड आप एक साथ में लगा सकते हैं, तो ये काफी अच्छी बात है। और उसी के अलावा बात करेंगे एंड्रॉइड वर्जन की, तो एंड्रॉइड 10 के ऊपर फोन मिलता है, Realme UI के सपोर्ट के साथ में आता है। ओवरऑल फोन काफी अच्छे हैं, दोनों काफी अच्छे हैं, और दोनों के 4 GB plus 64 GB, 4 GB नहीं 6 GB plus 64 GB वाले वेरिएंट हमको मिलते हैं 14,999 रुपए में। अब बात करते हैं मेरे ओपिनियन की कि Realme Narzo 20 Pro लेना चाहिए या Realme 7 की तरफ जाना चाहिए। तो भाई पर्सनली अगर मुझसे आप पूछोगे ना तो मैं Realme 7 की तरफ जाऊंगा, क्योंकि एक तो वहां पर आपको कैमरा बेटर मिल रहा है, बिल्ड क्वालिटी सेम है, डिस्प्ले सेम है, प्रोसेसर सेम है, सारी चीजें सेम मिलती है, लेकिन Realme 7 में आपको यहां पर कैमरा बेटर मिलता है, सोनी का सेंसर मिलता है। तो भाई एक कारण तो ये हो गया। दूसरा कारण यह है कि वहां पर बड़ी बैटरी हमको देखने के लिए मिलती है 5000 mAh की। Realme Narzo 20 Pro का जो एडवांटेज है वो केवल ये है कि 65 वॉट की चार्जिंग आपको वहां पर देखने के लिए मिलती है, उसके अलावा कोई भी ऐसा एडवांटेज नहीं है जो Realme 7 को पीछे करता है। और ऑनेस्टली मैं मैं अपना ओपिनियन बताऊं ना आपको, तो 65 वॉट जो चार्ज है ना वो अभी नया नया आया है मार्केट में, समझ रहे हो ना आप। तो भाई उस चीज को ऑब्वियसली उसके अंदर बग्स भी हो सकते हैं, रिफाइंड टेक्नोलॉजी हो सकता है ना हो वो, लेकिन जो 30 वॉट का चार्जर है भाई बहुत टाइम से मार्केट में अवेलेबल है, लोग इसको यूज कर रहे हैं, परफॉर्मेंस भी अच्छी देखने के लिए मिल रही है। और 30 वॉट की चार्जिंग कोई बहुत खराब चार्जिंग नहीं है भाई, ऐसा मत समझो आप। लेकिन जब उसको हम 65 वॉट से कंपेयर कर रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि यार 30 वॉट कम दी गई है, लेकिन 30 वॉट काफी ज्यादा है और 65 वॉट की चार्जिंग पर मैं अभी ट्रस्ट नहीं कर सकता। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ऐसा हो सकता है भाई कि 65 वॉट बहुत ज्यादा बेटर परफॉर्म कर जाए, लेकिन एक एंड कंज्यूमर के हिसाब से मैं अभी 65 वॉट पर इतनी जल्दी ट्रस्ट नहीं करूंगा। 30 what trustable है और फास्टर इनफ है कि भाई अच्छे टाइम में आपकी बैटरी चार्ज कर देगा। एक घंटे के आसपास में आपके 5000 mAh की बैटरी अगर फुल चार्ज कर सकता है कोई चार्जर तो वो कोई खराब बात नहीं है। 65 वॉट वाला जो फोन है, जो चार्जर है, वो आपकी बैटरी जो 4500 mAh की बैटरी है उसको चार्ज करेगा कुछ 38 मिनट के आसपास। 22 मिनट का डिफरेंस है, कर सकते हो, झेल सकते हो, लेकिन उस बनिस्बत आपको 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलेगी और उसके साथ में कैमरा भी आपको बेटर मिलेगा। तो मेरे ओपिनियन की अगर बात करोगे तो भाई Realme Narzo 20 Pro के ऊपर मैं रखूंगा Realme 7 को, क्योंकि ओवरऑल सारी चीजें मेरे को उस फोन के अंदर अच्छी लगती है। तो मेरे ओपिनियन में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि Narzo 20 Pro लिया जाए या Realme 7 लिया जाए, तो आप Realme 7 की तरफ जाओ भाई, वहां पर आपको ज्यादा बेटर ऑप्शंस मिल रहे हैं। I hope आपका कंफ्यूजन दूर हुआ होगा और आप मेरे को कमेंट करके जरूर से बताना भाई कि इन दोनों में से आपके हिसाब से दोनों में से कौन सा प्रोसेसर बेटर है, कमेंट करके मेरे को जरूर से बता देना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना, ऑल वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन पहुंचे आपको तुरंत से। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।